पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के आदेश पर nagpur शहर पुलिस थाना क्षेत्र के तहत आने वाले सभी हिस्ट्रीशीटर को थाने में बुलाकर सुधारने का क्लास लिया जा रहा है, जिसमें कुछ बदमाश सुधर गए ऐसे को भी बुलाकर उन्हें ताकीद दी जा रही है। पुलिस के एक फोन पर थाने में आने वाले बदमाशों पर धारा 110 लगाई जा रही है, जिसके कारण पुलिस व बदमाशों के संबंध में बिगाड़ आ रही है। जो सुधरे हैं उन्हें सुधारने का मौका देने की बात नाम न छपाने की शर्त पर कई सुधरे लोग बोल रहे हैं। उन्हें थाने में बुलाकर मामला दर्ज किया तो वह फिर से वही दुनिया में जाने पर मजबूर होंगे।
गौरतलब है कि वाड़ी पुलिस स्टेशन क्षेत्र में 2001 से 2020 तक मर्डर के एक आरोपी हैं, जिसमें 22 बदमाशों की मृत्यु होने की जानकारी मिली। 11 बदमाशों का तो आज तक पता नहीं चल पाया क्योंकि वह उस पते पर रहते ही नहीं। कई बार पुलिस उन आरोपियों को पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन पता नहीं होने से पकड़ नहीं सकी। वाड़ी के 14 बदमाश आज भी जेल में सजा काट रहे हैं। अभी जो आदेश मिले उसके अनुसार तीन बदमाशों को जेल भेजा गया। डीसीपी नूरुल हसन ने पिछले सप्ताह वाड़ी के सभी बदमाशों को थाने बुलाकर क्लास लिया, सभी को सुधारे जाने की चेतावनी दी। वाड़ी क्षेत्र अब शांत हुआ है, लेकिन अब धारा 110 के तहत पुराने मामलों को निकालने से सभी बदमाश घबराए हुए हैं। रात बेरात आरोपियों के घर घर जाकर पुलिस पूछताछ कर रही है। रात में घर पर मिलने वाले बदमाश व न मिलने वाले बदमाशों की जानकारी लेना शुरू है। जो सुधर गए उन्हें भी पूछताछ कॉम्बिंग के दौरान पुलिस अधिकारी खुद रात में बदमाशों का पता लगाने उनके निवास पर जाते हैं। वाड़ी में जो सुधर गए उन्हें भी रात बिरात पुलिस जगा रही है, उनके घर पर जाकर पूछताछ कर रहे हैं। जो सुधरे हैं उन्हें सुधरने का मौका पुलिस ने देना चाहिए। यदि उन्हें परेशान किया तो फिर से वे गुनहगारी की दुनिया में जा सकते हैं। थाना क्षेत्र में पुलिस के व बदमाशों के बीच अच्छे संबंध रहते हैं। इस अच्छे संबंध के कारण कुछ बदमाश सुधर गए। पुलिस ने भी सुधारने का मौका दिया, लेकिन अब अचानक हो रही इस कार्रवाई से बदमाश और पुलिस भी परेशान नजर आ रही है। पुलिस के संबंध होने से एक फोन पर बदमाश थाने पहुंचता है, लेकिन थाने में आने के बाद उस पर 110 की कार्रवाई कर उसे जेल भेजा जाता है। यही कारण है संबंध खराब होने का। जो क्षेत्र के हिस्ट्रीशीटर है उनसे अपराध न करने का बॉन्ड लिखकर लिया जाता है। कुछ अपराधी को तड़ीपार किया जाता है। जिन अपराधियों ने बॉन्ड लिखकर देने के बाद अपराध किया उसे तो सजा मिलनी चाहिए, लेकिन जिन्होंने बॉन्ड लिखकर देने के बाद एक भी अपराध नहीं किया है ऐसे अपराधी को थाने बुलाया जा रहा है। यह सवाल उठता दिखाई दे रहा है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के इस आदेश से जो अभियान चल रहा है उससे सभी अपराधी घबराए हुए हैं। पुरानी फाइल निकालते निकालते पुलिस भी परेशान दिखाई दे रही है। इतनी कार्रवाई होने के बावजूद शहर का क्राइम कम नहीं हो रहा है। BCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।